तीस जून को आधिरात को GST लागू हुआ इसकी चर्चा गाउं से लेकर शहर, गली से लेकर महले तक हो रही है GST का पहला दिन निकल गया कहीं ये लागू हो गया, कहीं लागू करना अभी बागी है इसकी शुरुवात होती है सुबह के नाश्टे से चाए, कॉफी, बिस्किट और नमकीन पर पांच से 38 प्रतिशत टैक्स लिया जा रहा था जो कल यानि एक जुलाई को 28 प्रतिशत दिया गया वहीं खाने की चीज़ों की बात करें तो पैक्ड आटा और चावल के अलावा किसी भी समान पर इतना असर नहीं पड़ा लेकिन आटा और चावल पर 12 प्रतिशत तक टैक्स देना पड़ेगा GST से ओला उबर दोनों का किराया सस्ता होगा लेकिन कल यानि एक जुलाई को पुराना किराया ही लिया गया सबसे ज्यादा राहत फिल्म देखने वालों को मिली क्योंकि पहले 40 प्रतिशत टैक्स लिया जाता था अब ये 18 प्रतिशत हो गया है मतलब जिस फिल्म के लिए लोग 230 रुपए खर्च करते थे अब 135 रुपए ही देंगे वहीं ब्यूटी पालर्स की बात करें तो वो महंगे हो गए है शॉपिंग करना भी महंगा हो गया देखते हैं GST का असार और आगे कितना पड़ता है बाकी के अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल HSP News को सब्सक्राइब करें